हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ दिल्ली वाले परफेक्ट भटूरे की रेसिपी शेयर करी जो एकदम बलून जैसे फूले फूले नरम जालीदार भटूरे बनके रेडी होंगे। और अगर आपके भटूरे भी बनने के बाद कड़क हो जाते हैं तो उनकी ये सारी प्रॉब्लम आज सॉल्व होने वाली है। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। फर्स्ट हमने एक किलो मैदा ले लेना है और मुझे भटूरे ज़्यादा बनाने हैं तो मैंने एक किलो मैदा ले लिया है। उसमें मैंने बीच में एक स्पेस बनाना है हमने, ताकि हम सारी चीज़ें उसमें डाल सकें। एक चम्मच मैंने शुगर ली है, चीनी ली है, एक चम्मच मैंने नमक लिया है, एक से डेढ़ चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। रिफाइंड ऑयल का यूज़ मैं इसलिए कर रही हूँ कि हमारा जो डो है वो सॉफ्ट बन के रेडी हो। और ये मैंने सौ ग्राम सूजी ली है, इसको मैंने एक घंटे करीब भिगो के रखा है। आप भी एक घंटे भिगो के रखें। सूजी तो सब डाल देते हैं लेकिन भिगो के नहीं डालते, तो वो जो हमारे भटूरे हैं वो कड़क बन के रेडी होते हैं और वो टेस्ट नहीं आता है हमारे भटूरों में। तो एक घंटा करीब आप भी भिगो के रखें और तब बना के देखें, तब आपका जो भटूरे हैं वो परफेक्ट बन के रेडी होते हैं। और ये दो चम्मच मैंने वाइट वाला खमीर जो होता है, ईस्ट होता है, मार्केट में अवेलेबल है, वो मैंने दो चम्मच पानी में भिगो के रखा था और दस मिनट के बाद वो एक्टिवेट हो गया है। तो एक्टिवेट होने के बाद आप अपने डो को रेडी कर लीजिए, ऐसे गूँथ लीजिए। आपको डो ना तो ज़्यादा नरम गूँथना है और ना ही ज़्यादा कड़क गूँथना है। और जब आपका इतना इस स्टेज पे आ जाए आपका डो, तो आप ऐसे पटक पटक के, ये बिल्कुल ज़रूरी है करना ताकि इसमें जो एयर पॉकेट है वो बन सके। तो ये ज़रूरी प्रोसेस हमारे भटूरे जो बलून जैसे फूलेंगे, सॉफ्ट और जालीदार बनेंगे, तो इस प्रोसेस से ही बनते हैं। तो ये ज़रूरी है करना परफेक्ट भटूरे बनाने के लिए। तो बस ये दस से पाँच मिनट आप ज़रूर करें। तो ये हमने कर लिया और एक अलग अलग कंटेनर में मैंने ये डो रख दिया है और इसमें ऑयल लगा के रखना ताकि जो ऊपर की लेयर है वो कड़क ना हो जाए। और ढक्कन बंद कर जी कर दीजिए और दो घंटे के लिए इसको किसी गर्म जगह पे रखें और एयर टाइट डब्बे में रखें, वरना वो जो डो है वो पूरा बाहर आ जाता है। ये देखिए इस तरह से तो खमीर उठ गया है, जालीदार हमारा आटा बन के रेडी हो गया है, डो बन के रेडी हो गया है। और अभी ऐसे छोटे-छोटे हमने पेड़े बना लेने हैं, जितने भी साइज़ के आपको भटूरे बनाने हैं उस तरह से आपको लोइयाँ बना लेनी है। हाथों की सहायता से इस तरह से आप फ्लैट कर दें। आप पूरा हाथों की सहायता भी से भी बना सकते हैं, आप चाहे तो रोलिंग पिन का भी यूज़ करें, बेलन का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मैं इस तरह से बना रही हूँ। और जब आप इसे फ्राई कर रहे हैं, तल रहे हैं, तो जो तेल है वो हाई टेम्परेचर पे गर्म होना चाहिए और जो तेल की मात्रा है वो भी कम होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तभी आपके भटूरे फूलेंगे। तो ये देखिए ये हमने ऐसे फ्राई करना है और बहुत ज़्यादा रेडिश फ्राई नहीं करना है, ऐसे पिंकिश फ्राई करना है जस्ट, और बस निकाल देना है। ये देखिए एकदम परफेक्ट भटूरे बनके हमारे रेडी हो गए गाइस। ये देखिए एक दो और मैं बना के दिखा देती हूँ। ये देखिए ऑयल का टेम्परेचर यहाँ पर बहुत सही रखना है, तेज़ रखना है, गर्म रखना है।
कम पे रखेंगे तो आपके भटूरे कड़क हो जाएंगे, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना। तो भटूरे हमारे बन के रेडी हो गए गाइस। मेरे चैनल पे इस छोले की भी रेसिपी है, ये पंजाबी छोले हैं, तो आप इसके साथ एंजॉय कर सकते हैं गाइस। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। देखिए कितने टेस्टी।